आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन की फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ, अभी राउटनोट करें। ते N-192 जहां N जो है, वो 2 से बढ़ा यां उसके बढ़ाबर होगा, ठीक? एहां पर हमें क्या करना है कि दो नों वेक्तविय के नहीं हैं हमारे पास, उन में से हमें जाजना है कि कौन सा वेक्तविय सकते है और कौन सा अज सकते हैं, ठीक है? मेरे पास i n का मान कितना है वो है समाक लं 4 n x dx की रुप में दिया गया है अब यदि मैं यहां से क्या करूँ कि i n के स्थान पर मैं n-2 रख दूँ तो i n-2 का जो मान होगा वो हो जाएगा समाक लं 4 n-2 x dx हो जाएगा ठीक यहां तक अब यदि मैं क्या करूँ इन तोनों को जोड़ दू यानि i n plus i n-2 कर दूँ तो मेरे पास कितना जाएगा 4 n plus 4 n-2 x गुणा dx से जाएगा ठीक है अब यहां से मैं क्या करता हूँ कि समाक लं यहां से 4 n-2 x को मैं बाहर ले लेता हूँ ठीक है तो इहां से बचेगा मेरे पास 4 sqyre x प्लास यहां पर बचेगा 1 गुणा dx हमारे पास पहले से ही आ रहा है ठीक है और तरिकॉण मिथी में हमारे पास सुत्र होता है कि 1 1 plus 4 sqyre x का मान कितना होता है 4 sqyre x के बराबर होता है ठीक इस सुतर का प्रियोग हम यहां पर करतेंगे तो हमारे पास क्या प्राप्ट हो जाता है हमें हमें प्राप्ट होता है कि आई एन प्लस आई एन माइनस दो किस था तो जो होगा वो हो जाएगा समाकलन कोट एन माइनस दो एक्स यह हो जाएगा गुणा cosec square x dx ठीक, अब हम जानते हैं यदि मैं यहाँ पर क्या करूँ, यदि मैं cortex को मैं t के बराबर मान लूँ और यहाँ पर इनका outclass कर दूँ तो हम जानते हैं कि d बटे d x cortex का जो outclass होता है, वो हता है minus के cosec square x के बराबर ठीक, तो यहाँ से मेरे पास क्या जाएगा कि मैं लिख दूँगा इसको minus cosec square x dx और t का कितना हो जाएगा dt, ठीक है, तो यह हो जाएगा in plus in minus 2 बराबर समाकलन, cortex के बराबर मैं t लिख दूँगा तो ठीक ही गात हो जाएगी n minus 2 इसी प्रकार, cosec square x dx के इस्तान पर क्या हो जाएगा minus के dt, minus को बार ले लो और अंदर हो जाएगा dt ठीक, और हम जानते हैं इस समाकलन, x की गात n dx का जो मान होता है वो होता है, x की गात n plus 1 बटे n plus 1 की रुप में ठीक है, यह कितना हो जाएगा in plus in minus 2 बड़ाबर यह हो जाएगा, minus ठीक है, n minus 2 प्लस 1 बटे में n minus 2 प्लस 1 हो जाएगा ठीक, अब मेरे पास कितना हो गया यानि in plus in minus 2 का जो मान है वो हो जाएगा minus, ठीक है n minus 1 बटे में n minus 1, ठीक है और t का मान क्या था, co-tex था तो ठीक थानल कोटेग से लिए तकि करता है यह ऊदाएयन फ्लस । आइएएड ब्लॉस एएएद एक एकट्य मैंइस न-1 थिक है । और यदी इन मैंस । को में दूसरी तप ले जाओंम मिरे पासमी चाहँ आइएचा जाएगए उसमें बटे में n आ रहा है, हमारे पास आ रहा है n-1, ठीक है, तो जो हमारा दुट्य कतन है, वो क्या हो जाएगा यहां से, यहां से 8 सत्य हो जाएगा, दुट्य कतन जो है, वो गलत हो जाएगा, अब यदि में n बराबर 6 रख दूँ, मिरे पास कितना जाएगा, i6 बराबर minus quote n minus 1 यानि 6 minus 1 5 हो जाएगा quote की गाद 5x बटे में 5 minus i 6 minus 2 4 हो जाएगा ठीक है तो यहां से i6 plus i4 का मान कितना हो जाएगा minus के quote की गाद 5x बटे 5 5 को इदर गुणा कर दोंगा तो मैंने पास जाएगा 5 गुणा i6 plus i4 बराबर minus के quote 5x ठीक है जो पहले कतन में मान दिये गए हम उसी का अनरुप मान प्राप्त हो रहे तो पहला कतन की आए सत्य है और दूसरा कतन की आए गलत है ठीक है तो पहला सत्य आगया दूसरा गलत आगया तो कौनसा option सहीर जाएगा option number C धन्यवाद कक्षा चटी से बारवी से लेकर NEET IIT JE वो एडवांस के लेवल करके एक करोड से जादा चात्रों का भरोज़ा आज ही डाउनोट करें डाउटने डाप या वच्छाप करें अपने सारे डाउट्स आज चार्सो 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 बर